हे एवरीवन, आपने अपने प्लांट्स में ये वाइट स्टिकी इंसेक्ट्स ज़रूर देखे होंगे। ये देखो, वैसे तो ये हर एक प्लांट पे दिख जाते हैं, लेकिन hibiscus पर इनका असर कुछ ज़्यादा ही होता है। ये आप देख सकते हो, मेरा ये hibiscus का प्लांट कितना हैविली इन्फेक्टेड है, ये देखो। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी एक सबसे सिंपल सॉल्यूशन जिसके थ्रू आप बहुत आसानी से इन white mealybugs से छुटकारा पा सकते हो। ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए आपको। इसके लिए आपको चाहिए ये देखो, सिर्फ हाफ लीटर प्लेन वाटर, और मैं इसमें शैम्पू ऐड कर रही हूँ थर्टी एम एल। ये डिपेंड करता है आपके प्लांट्स पे कितना इन्फेक्शन है। अगर ज़्यादा है तो आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो या कम कर सकते हो। और कोई ज़रूरी नहीं कि आप शैम्पू लो, आप लिक्विड हैंड वॉश ले लो या फिर लिक्विड आप ये जो डिश वॉश लिक्विड आती है वो भी यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद इसको शेक करके ये आप इनको पूरे प्लांट्स पर स्प्रे कर दो। ये देखो आप, ये जब मैं स्प्रे कर रही हूँ ये कैसे गिर रहे हैं आप, ये देखो, ये देखा। और एक बात का आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ये ट्रीटमेंट आपको शाम के समय करनी है। पूरे प्लांट पर आप कर दो, जहाँ जहाँ आपको ये white mealybugs नज़र आ रहे हैं या नहीं भी नज़र आ रहे हैं तो भी कर दो, क्योंकि हो सकता है अभी ये बहुत छोटे हो जो आपको बाद में नज़र आए। शाम के समय आप करना ताकि आपके प्लांट्स की जो एक्टिविटी जो दिन में चलती है वो डिस्टर्ब ना हो। ये देखो, ये मैंने पूरे प्लांट पर कर दिया है और ये आप देख सकते हो स्प्रे करने से पहले कैसा था और अब कैसा है। आपको अगर लगता है कि आसानी से नहीं हट रहा है तो आप इसको स्टिक से हटा सकते हो। और इसके बाद आपको ये करना है कि अगले दिन इन पर प्लेन वाटर स्प्रे करनी है। ये देखो, जैसे मैं ये कर रही हूँ पूरे प्लांट पर, मतलब शाम के समय आप ये जो सोप सॉल्यूशन है उसको डाल दो और अगले दिन सुबह धूप निकलने से पहले इनको प्लेन वाटर से आप वॉश कर दो। ये देखो, पूरे प्लांट को कर दो। इससे क्या होगा कि अगर शैम्पू या फिर लिक्विड में कोई भी अ, अगर केमिकल होगा तो वो हट जाएंगे। वैसे बहुत ज़्यादा बुरा असर नहीं पड़ेगा क्योंकि हमने बहुत कम क्वांटिटी में लिया है, फिर भी। लेकिन दोपहर से पहले आप ये काम कर देना, धूप से पहले कर देना, ताकि सेम थिंग अगेन की प्लांट्स की जो अपनी एक्टिविटी चलती है वो डिस्टर्ब ना हो। ये देखो, पूरे प्लांट पे आपको स्प्रे कर देना है ये। और ये काम आपको सिर्फ एक बार नहीं करनी है। अगर आप एक बार करके छोड़ दोगे तो हो सकता है कुछ इंसेक्ट्स बचे हुए रह गए हों, उनका दोबारा अटैक होगा। ये काम आपको करना है ट्वाइस अ वीक। ये देखो, एक बार की ट्रीटमेंट में ही ये बहुत हद तक साफ़ हो चुकी है।